हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी लोग। I hope कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे कि भैया जो है बायो सेवर्ट के नियम पर वीडियो लाइए, क्योंकि ये आप सभी के बोर्ड एग्जाम में सात या पाँच नंबर में पूछ लिया जाता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे मेरे मित्र हैं जो कमेंट कर रहे थे कि भैया जो है बायो सेवर्ट के नियम पर वीडियो लाइए, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो मैं लेकर आ चुका हूँ आप सभी के लिए बायो सेवर्ट के नियम की व्याख्या कीजिए। देखिए इस वीडियो में इसको एकदम बेहतरीन तरीके से आप सभी को समझाने वाला हूं चित्र से, है ना। तो आप सभी लोग जो है वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आज के इस बेहतरीन से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए आप सभी को जो है इस वीडियो को देखते ही देखते बायो सेवर्ट का नियम याद हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहले हम सभी लोग क्या करेंगे, एक चित्र बनाएंगे। जब चित्र बनाएंगे तभी तो ये सब लिखेंगे। तो सबसे पहले हम सभी लोग क्या लेते हैं, एक जो है चालक लेते हैं। तो चालक कुछ इस प्रकार से लेना है, मतलब स्मॉल एफ समझ लो, कुछ इस प्रकार से एक चालक लेना है। ये हो गया, एक चालक हो गया। अब यहाँ से क्या होता है, यहाँ पर एक पी बिंदु है, यहाँ पर एक पी बिंदु है और यहाँ पर आ गया पी बिंदु, ये हो गया। फिर ये हो गया। फिर यहाँ पर जो है क्या होता है, इसमें एक धारा प्रवाहित होता है, यहाँ से यहाँ, यहाँ से एक धारा प्रवाहित होता है जिसे आई कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं, आई कहते हैं। इतना हो गया, इतना आप सभी को समझ में आया। फिर देखिए फिर क्या कह रहा है, फिर इसमें जो है यहाँ पर एक कोण है, एक कोण है थीटा, क्या है थीटा, ये हो गया। इतना समझ में आया आप सभी को। फिर देखिए यहाँ से जो P बिंदु तक की दूरी है, यहाँ से जो यहाँ तक की दूरी है वो क्या है, वो R है। ठीक, इतना आप सभी को समझ में आया। फिर देखिए फिर क्या है, फिर कह रहा है यहाँ से और यहाँ तक, यानी कि जो इसकी अल्प दूरी है, आधा दूरी को लेंगे तो वो डेल्टा एल है। पूरा का तो पूरा तो एल है, लेकिन आधे की जो दूरी है वो क्या है, वो है डेल्टा एल। तो इतना ये जो है आप सभी का सूत्र बनके, मतलब चित्र बनके तैयार हो गया है। इतना आप सभी को समझ में आ गया होगा। ये बहुत ही आसान सा है, वीडियो को देखते ही याद हो गया होगा। सबसे पहले आप सभी को क्या करना है, स्मॉल एफ बनाना है। फिर स्मॉल एफ मतलब मान लो, समझ लो कि आप सभी को मतलब याद करने के लिए कि पेपर में हाँ ऐसे ही बना देना है, है ना, स्मॉल एफ बनाना है। फिर यहाँ से जो है एक बिंदु लेंगे, जो पी बिंदु है वो यहाँ से यहाँ तक की दूरी को खींचेंगे। फिर यहाँ से जो है इस पी बिंदु तक की जो दूरी है वो क्या है, वो है आर। फिर यहाँ से एक जो है।
हम सभी लोग इसमें जो है एक धारा प्रवाहित करेंगे जो कि आई है, और यहाँ से जो यहाँ तक की दूरी है वो क्या है, वो है डेल्टा एल। तो I hope कि आप सभी को जो है इतना समझ में आ गया होगा। फिर देखिए इसमें लिखना क्या है आगे आप सभी को। बायो सेवर्ट ने प्रयोग के आधार पर जो है धारावाही चालक से, ये जो धारावाही चालक है, धारावाही चालक से उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का जो है सूत्र प्राप्त किया। किसका? तीव्रता का जो है सूत्र प्राप्त किया। इन प्रयोगों के आधार पर धारावाही चालक के एक छोटे खंड यानी कि डेल्टा एल द्वारा, एल द्वारा किसी बिंदु पी पर, पी पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की, क्षेत्र की जो है क्षेत्र की बी की तीव्रता जो है निम्नलिखित बातों पर निर्भर करता है। ठीक, जो है इतना आप सभी को लिख देना है। देखिए जो आपने यहाँ पर किया है वही सारी चीज़ें यहाँ पर लिख देना है आप सभी को। जो है बायो सेवर्ट के प्रयोग, प्रयोगों के आधार पर जो है धारावाही चालक से उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का सूत्र प्राप्त किया है। इन प्रयोगों के आधार पर जो है धारावाही चालक के एक छोटे खंड यानी कि जिसे डेल्टा एल द्वारा किसी बिंदु पी पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र बी की तीव्रता निम्नलिखित बताओ, निम्नलिखित बातों पर जो है निर्भर करता है। फिर देखिए आप सभी के नीचे, आप सभी के सामने कुछ यहाँ पर दिया हुआ है कि चालक खंड की लंबाई जो है डेल्टा एल के अनुक्रमानुपाती होती है। क्या होती है? अनुक्रमानुपाती होती है। यानी कि ये अनुक्रमानुपाती किस पर निर्भर करता है? ये जो डेल्टा एल है इस पर निर्भर करता है, जो आप सभी की चुंबकीय क्षेत्र है। तो यहाँ पर हम सभी लोग लिखेंगे बी अनुक्रमानुपाती डेल्टा एल। तो ये हो गया आप सभी का। फिर नीचे क्या दिया हुआ है, तो देखिए जो नीचे दिया हुआ है चालक खंड में प्रवाहित धारा आई के अनुक्रमानुपाती होती है। तो ये भी जो है चुंबकीय क्षेत्र पर निर्भर करता है। तो देखिए यहाँ पर हम सभी लोग लिखेंगे बी अनुक्रमानुपाती, बी अनुक्रमानुपाती जो है आई, ये हो गया। फिर आगे जो है वो है चालक खंड से विद्युत की दूरी आर के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। क्या है? व्युत्क्रमानुपाती होता है, मतलब उल्टा होता है। व्युत्क्रमानुपाती का मतलब उल्टा होता है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सबसे पहले बी लिखेंगे, फिर अनुक्रमानुपाती हो गया तो और वन अपान आर स्क्वायर हो जाएगा, ये हो गया। फिर आगे है धारा की दिशा तथा जो है बिंदु के बीच के कोण को जय के अनुक्रमानुपाती होता है। क्या होता है? अनुक्रमानुपाती होता है। देखिए अब इसमें आप सभी को क्या लिखना है, इसमें आप सभी को लिखना है बी और यहाँ पर लिखना है अनुक्रमानुपाती साइन थीटा, इतना हो गया। फिर देखिए इन सभी को समीकरण एक, मतलब अब यहाँ पर हम सभी लोग लिख लेते हैं एक पर, इन सभी को समीकरण जो है समीकरण एक दो तीन चार को हल करने पर, तो इन सभी को जब हल करेंगे यहाँ पर लिख लेते हैं जो है समीकरण, समीकरण एक हो गया, दो तीन चार, यानी कि समीकरण फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ को हल करने पर, हल करने पर। अब देखिए अब इन सभी को जो है एक साथ हल किया जाएगा, एक साथ हल करना है। तो यहाँ पर देखिए जो पहला है ये आप सभी का समीकरण फर्स्ट हो जाएगा, ये पहला समीकरण हो जाएगा, ये दूसरा समीकरण हो जाएगा, और ये जो है ये तीसरा समीकरण हो जाएगा, और ये जो है ये हो जाएगा आप सभी का चौथा यानी कि फोर्थ समीकरण। अब देखिए इन सभी को समीकरण मतलब समीकरण फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ मतलब सभी को हल करने पर, तो यहाँ पर हम सभी लोग जो पहला समीकरण है वो क्या था, वो था बी, बी अनुक्रमानुपाती आई, फिर लेंगे डेल्टा एल, फिर लेंगे साइन थीटा, और जो अपान में रहेगा बटे में वो आर स्क्वायर रहेगा। इतना हो गया। अब जब यहाँ पर देखिए यहाँ पर बी है, अब जब इस अनुक्रमानुपाती को हटाया जाएगा तब यहाँ पर एक नियतांक जुड़ेगा, जो नियतांक रहेगा वो क्या रहेगा, म्यू नॉट। यहाँ पर म्यू आप सभी लोग ढंग से बना लेना, हमसे थोड़ा नहीं बना है, म्यू हो गया। और यहाँ पर आ,
और यहाँ पर फोर पाई हो गया, यानी कि चार पाई हो गया।
फिर यहाँ पर जो बचेगा वो बचेगा I delta L sine theta, और फिर आप सभी का जो बचेगा आर स्क्वायर. तो फ्रेंड्स यही जो, तो फ्रेंड्स यही ये जो निकल कर आया है ये है बायो सेवर्ट का सूत्र। तो आप सभी लोग यहाँ पर लिख लीजिए बायो सेवर्ट का सूत्र। तो फ्रेंड्स ये रहा बायो सेवर्ट का सूत्र जो कि निकल आया है, और ये रहा बायो सेवर्ट का नियम और इसकी व्याख्या। तो अगर फ्रेंड्स आप सभी को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो में कमेंट कर दीजिए, और हाँ अगर आप सभी को किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो वो भी कमेंट कर देना। तो मिलते हैं कोई और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।